केंद्र व राज्य स्तर पर सरकारी व गैर सरकारी विभाग में यदि आपने शिक्षक बनने का सपना देखा है तो कुछ पात्रता परीक्षाओं से होकर आपको गुजरना पड़ता है। नमस्कार, मैं संदीप तिवारी आप सभी का स्वागत करता हूँ TARGET with alok Anand institute में। आज का यह session UP TET foundation, UP TET की प्रिपरेशन, शिक्षक पात्रता परीक्षा के बारे में, शिक्षक भर्ती के बारे में कुछ महत्वपूर्ण अपडेट्स को लेकर के है। मैं आज आपको कुछ वैल्यूएबल इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करूँगा, तो जाहिर सी बात है कि एंड तक पूरे वीडियो को देखिए, अपनी जानकारी गैदर करिए। शिक्षक बनने के प्रति अगर आपका समर्पण है, शिक्षक बनने की आप तैयारी अभी से प्रारंभ कर रहे हैं, तो प्रत्येक के लिए, आप सभी के लिए यह वीडियो अत्यंत ही महत्वपूर्ण है। जैसा कि आपको पता है कि शिक्षक भर्ती परीक्षा, जिसके लिए बहुत सारे अभ्यर्थी वेट कर रहे हैं, जो कि राह जो बाट जो रहे हैं, उनके लिए कुछ सुखद समाचार हैं कि धीरे-धीरे शिक्षक भर्ती की जो प्रक्रिया है सरकार ने तेज करी है। अलग-अलग विद्यालयों में जो कि जिला लेवल पर अधियाचन मांगे गए हैं, रिक्त पदों की संख्या मांगी गई है, तो जाहिर सी बात है बिना हो हल्ला करे गवर्नमेंट अपने प्रयास को कर रही है और जल्दी ही आपको शिक्षक भर्ती भी देखने को मिलेगी। इस कड़ी में अगर हम पात्रता परीक्षा की बात करें तो उसको हम नहीं भुला सकते हैं। पात्रता परीक्षा आपको मुख्य परीक्षा के करीब ले जाती है। आप तभी एलिजिबल होते हैं जब आप पात्रता परीक्षा को क्वालिफाई किए हैं। और जैसे कि अभी कुछ दिन पहले ही आपने इन्फॉर्मेशन देखी थी, नोटिफिकेशन देखा था, जिसमें यह स्पष्ट किया गया था कि अगर आप अपीयरिंग में भी हैं, बीएड या बीटीसी के अपीयरिंग में भी हैं, तब भी आप इस परीक्षा में अपीयर्ड हो सकते हैं, परीक्षा में बैठ सकते हैं। मतलब अगर आपने डे वन एडमिशन भी लिया है, आपका रजिस्ट्रेशन हो चुका है, तो आप इस परीक्षा में अप्लाई कर सकते हैं। इसका सीधा सा कॉन्सेप्ट एक ही है कि कंपटीशन बढ़ा है, अभ्यर्थियों की संख्या बढ़ी है, जो लोग तैयारी कर रहे हैं उनकी संख्या बढ़ी है। तो जाहिर सी बात है तैयारी का स्वरूप, तैयारी का मॉड्यूल, तैयारी का जो एक पैटर्न होता है वो भी आपका अपडेटेड होना चाहिए। और उस कड़ी में हमारा प्रयास आपके सामने है। मैं यूपी टेट 2022 के लिए एक प्लान, एक स्ट्रैटेजी आपके सामने लेकर हाजिर हुआ हूँ। आशा करूँगा कि यह प्लान स्ट्रैटेजी आपके काम आएगी। अगर आप डे वन से तैयारी कर रहे हैं, अभी करना प्रारंभ करना चाहते हैं, तो आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं। UP TET Foundation Batch के रूप में संस्थान ने इस बैच की स्टार्टिंग की है, जो कि दोनों प्रकार के वर्ग के लिए, अगर हम प्राइमरी प्राथमिक की बात करें या जूनियर की बात करें, जो कक्षा एक से लेकर पाँच और कक्षा छः से लेकर आठ, आर्ट एंड साइंस दोनों ग्रुप की बात करें, जिसका एक अनाउंसमेंट किया गया है बैच का। अभी पिछले दिनों आपने ऑफर के तहत इस बैच में एडमिशन भी लिया है। इस बैच की रेगुलर कक्षाओं की बात करें तो रेगुलर कक्षाएँ 26 अगस्त, जैसा कि यहाँ पे मेंशन भी किया गया है और ऑलरेडी आपको इन्फॉर्म्ड भी होगा, शुक्रवार से यह कक्षाएँ बैच में प्रतिदिन स्टार्ट हो जाएंगी। बैच के स्वरूप को समझना, बैच के मॉड्यूल को जानने के लिए आप नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम ग्रुप जो कि फ्री है, निःशुल्क है, आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं। साथ साथ वहाँ पे एक गूगल फॉर्म है, अगर आप किसी प्रकार की क्वेरी करना चाहते हैं, आप अपडेट लेना चाहते हैं, तो आप उस गूगल फॉर्म में अपना कुछ इनिशियल इन्फॉर्मेशन भर के संस्थान में प्रेषित कर दीजिए, जिससे कि आपको वह अपडेट्स और वह इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कर दी जाएगी।
आज इस सेशन के माध्यम से मैं इस यूपी टेट बैच की संपूर्ण जो भी मेथोलॉजी है, जो भी कॉन्सेप्ट है, मैं स्पष्ट करूँगा। आप ध्यान से सारी बातों को मेरी सुनिएगा। बैच विशेष की अगर बात करें तो ये बेसिक इन्फॉर्मेशन होती हैं जो बैच से संबंधित होती हैं। इनिशियली अगर हम प्रिपरेशन करते हैं, अगर मैं भी अपने आप को एक अभ्यर्थी के तौर पे देखूं तो मेरे मन में भी बड़ी सारी क्वेरी, मेरे मन में भी बड़े सारे प्रश्न होते हैं। प्रश्न कई स्तर के होते हैं, प्रश्न कोर्स को लेके होते हैं, प्रश्न सिस्टम को लेकर होते हैं, प्रश्न अध्यापकों को लेकर होते हैं, प्रश्न पूरे पैटर्न को लेकर होते हैं और प्रश्न खुद पर भी होता है कि हम कैसे प्रिपरेशन करें। तो मैं सब कुछ आज के सेशन में आपको स्पष्ट और क्लियर करूंगा। फर्स्ट ऑफ ऑल आपको इन्फॉर्म्ड होना चाहिए। आप शिक्षक बनने के लिए अगर तैयारी कर रहे हैं तो कुछ ना कुछ इनिशियल अवेयरनेस आपके पास होनी चाहिए। आपको जाहिर सी बात है कि आप अगर पात्रता परीक्षा भी अप्लाई करेंगे तो आपने ग्रेजुएशन के बाद बीएड या बीटीसी में एप्लीकेशन फिलअप कर दिया है, आपने फॉर्म भर दिया है, आपने एडमिशन ले लिया है, तभी आप अपीयरिंग में हैं और तभी आप फॉर्म भरने जा रहे हैं। तो अवेयरनेस तो फिलहाल सबको होती है, आसपास के लोगों से भी मिलती है, इंस्टीट्यूट के पॉइंट ऑफ व्यू से, सिस्टम के पॉइंट ऑफ व्यू से, मेंटोर के पॉइंट ऑफ व्यू से हमें भी जिम्मेदारी होती है कि हम आपको अवेयर करते रहें, समय समय पर सूचित करते रहें, समय समय पर विशेष सूचनाएं देते रहें। और उसी के पॉइंट से हमने बैचेस भी प्लान करे हैं, उसी के पॉइंट से हम आपके सामने वीडियो प्रेजेंट कर रहे हैं और वो सब कुछ आपको देते रहेंगे जो एक्चुअल इन्फॉर्म्ड होता है, जो एक्चुअल आवश्यक होता है। इस बैच को लेकर के जिसमें दो मुख्य बातें सबसे पहले दिमाग में रखनी चाहिए कि यह प्राथमिक और जूनियर दोनों के लिए है, क्योंकि जब हम लोग बैचेस में आते हैं तो हम हमेशा जब क्वेरी करते हैं तो अक्सर अक्सर मीन्स 90 परसेंट प्लस की हम दोनों बैचेस में अपीयर्ड हैं, हम प्राइमरी की भी तैयारी कर रहे हैं, हम जूनियर की भी तैयारी कर रहे हैं। तो हमारे सामने एक चैलेंज होता है कि हम दोनों को दोनों को पॉइंट करें। और ये बात मैं आपको स्पष्ट कर दे रहा हूँ कि यह बैच दोनों को लेकर सेंटर्ड सेंट्रॉइड है, अर्थात प्राइमरी और जूनियर की दोनों प्रिपरेशन आप इसी बैच के माध्यम से कर सकते हैं। आपको भटकने की आवश्यकता नहीं कि हमें प्राइमरी अलग से प्रिपेयर करना है, जूनियर अलग से प्रिपेयर करना, नहीं, बिल्कुल आपको दोनों बैचेस की साथ साथ प्रिपरेशन इसी बैच के अंतर्गत ही कराई जाएगी, चाहे वो कक्षा एक से पाँच तक की हो, चाहे कक्षा छः से लेकर आठ तक हो, वो हमारी तैयारी है। आपको पढ़ाना है, ये हमारी जिम्मेदारी है। हम कैसे विविधता लाएंगे, हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है और उस रिस्पॉन्सिबिलिटी को आप बैच के अंदर देखेंगे। ये हमारा कमिटमेंट है और ये प्रत्येक छात्रों का, ये जो हमसे जुड़े रहे इतने सालों से, लगभग चार से पाँच सालों के अंतर्गत इतने हजारों की संख्या में छात्रों ने पढ़ाई करी, लोगों ने तैयार किया, लोग अपने भविष्य को संवार भी रहे, कुछ लोग ऑलरेडी सेलेक्ट हो चुके हैं हजारों की तादाद में, और वह संख्या दिन पर दिन बढ़ती जा रही है, वह फेथ बढ़ता जा रहा है और उसी के प्रभाव से हम आपके सामने खड़े हैं। मैं इन दोनों वर्ग के लिए मैं विशेष तौर पर अगर मैं शुरुआत अगर करना चाहूँगा तो प्राइमरी से करना चाहूँगा। सबसे पहले हमें यह जानना आवश्यक होता है कि हम किसके सानिध्य में रहकर पढ़ाई करेंगे। वही कुशल और अनुभवी अध्यापक जो हमेशा से इतने सालों से आपको पढ़ाते रहे हैं, इतने सालों से आपके सिलेक्शन में एक बड़ा रोल निभाते रहे हैं, आप उन अध्यापकों को देख सकते हैं। इसमें कोई बदलाव नहीं है, इसमें वही सब कुछ है जो आपको डे वन से दिखता रहा है। मैथ मेरे द्वारा, हिंदी पंडित अमरीश भट्ट द्वारा, एनवायरनमेंट गौरव निरंजन सर के द्वारा, सीडीपी आप प्रमोद सर के द्वारा, संस्कृत और इंग्लिश अनिल मिश्रा सर के द्वारा और हमजा हसनी सर के द्वारा। तो कहने का मतलब सब कुछ वही है, अध्यापक वही हैं, टीम वही है, प्रयास वही है, अपडेट्स नए हैं, मतलब जो उनका इफर्ट है वो आपको नया दिखेगा। जो परिवर्तन कंटेंट में है, जो परिवर्तन परीक्षा की नियमावली में है, जो परीक्षा के स्वरूप में है, वो आपको उनके कंटेंट में, उनके व्यवहार में, उनके मैटर में जरूर दिखेगा। और यह प्रभाव कल से दिखना शुरू हो जाएगा। कल से दिखने का मतलब कल रात नौ बजे से आपको जितने भी अनुभवी अध्यापक हैं, जो विषय की गंभीरता जानते हैं, जो विषय की गंभीरता को प्रेजेंट करेंगे, जो आपको इस परीक्षा के रूप को समझाएंगे, अपने विषय का स्वरूप समझाएंगे, कल रात को नौ बजे, जैसे कि आज जिस टाइम पे वीडियो मिला है, उसी समय से आपको प्रत्येक विषय विशेषज्ञ अपने अपने विषय के माध्यम से, विषय के साथ साथ पूरे सिस्टम को आपको एक व्यवहारिक रूप से कंपटीशन की नज़र नज़दीक पहुंचाने की कोशिश करेंगे। ये प्राइमरी का एक्सपर्ट, प्राइमरी की एक्सपर्ट टीम है। प्राइमरी की एक्सपर्ट टीम को आपने देखा तो जाहिर सी बात है प्राइमरी का कंटेंट भी आपको जानने की आवश्यकता है, जिसको लेकर के आपको अध्ययन करना है, पढ़ाई करनी है। अगर मैं विषयों की बात करूं तो विषय मुख्य रूप से आपको जो मिलेंगे पढ़ने के लिए, क्योंकि बहुत ही देखिए किसी परीक्षा को क्रैक करने का सबसे बड़ा जो फंडा होता है उस परीक्षा के व्यवहार को जानना, व्यवहार विषय में भी जानना, व्यवहार अपनी एप्लीकेशंस में जाना, व्यवहार अपनी स्ट्रैटेजी में अप्लाई करना। इसलिए विषय वस्तु को जानना, जब तक हम प्रयास करें इसके पहले प्रयास को करना कहाँ है इसको जानना आवश्यक है, और उस कड़ी में आपको इस विषय वस्तु को समझने की जरूरत है। जिस दिन मैं अपने विषय को लेकर प्रेजेंट करूंगा उस दिन मैं अपने विषय की एक एक शब्द को, मतलब ए से लेकर एंड तक, जेड तक, मैं सब कुछ स्पष्ट करूंगा। लेकिन एक ओवरव्यू अगर हम देखना चाहें तो बाल मनोविज्ञान और शिक्षण विधियां, पहले तो अगर आप देखें टोटल 150 नंबर का पेपर होना है पात्रता परीक्षा में, 30 प्रश्न 30 नंबर के, शिक्षण विधियां, बाल मनोविज्ञान, भाषा जो अनिवार्य हिंदी वह 30 नंबर की आपको दिख रही होगी, 30 क्वेश्चन 30 विषय 30 नंबर। लैंग्वेज दो में आपके पास ऑप्शन होता है, आप इंग्लिश, संस्कृत या उर्दू में सिलेक्शन लेते हैं, आप सेलेक्ट करते हैं, किसी एक विषय को आप 30 नंबर में यहाँ पर फेस करेंगे। गणित जो एक बड़ा रोल होता है जिसमें आप देखते हैं कि अक्सर चैलेंजेस फेस करते हैं, मेरे द्वारा पढ़ाया जाएगा, आप अच्छा अनुभव करेंगे। 30 नंबर का आपको जो है पूरा मैथ मिलना मिलेगा पढ़ने को, करने को, आपको फेस करने के लिए मिलेगा। इन्वायरमेंट, पर्यावरण अध्ययन जो इन्वायरमेंटल स्टडीज़ होती है, 30 नंबर की 30 प्रश्नों के साथ रहेगी। मतलब एक कुल 30 30 30 के हिसाब से पांच विषयों का समायोजन आपको प्राइमरी में कक्षा एक से लेकर पाँच तक की प्रिपरेशन के लिए अनिवार्य रूप से करना होगा। अध्यापक देखे आपने, अपना वो कंटेंट देखा जिसकी स्ट्रैटेजी आपको बनानी है, जिसको पढ़ करके इस परीक्षा को क्वालिफाई करना है। अब अगर बात मैं करूं जूनियर की, कक्षा छः से लेकर कक्षा आठ तक, जिसमें आपको पता है कि दो स्वरूप में आपको पेपर देना होता है, art and science. Art and science के लिए आपको अलग से रणनीति बनानी पड़ती है, आर्ट वर्ग जो कला वर्ग के हैं, जो विज्ञान वर्ग के हैं, दोनों को अपने हिसाब से यहाँ पर लेके चलना होता है। अध्यापक में आप देख रहे हैं कुछ अध्यापकों की संख्या बढ़ जाएगी, जाहिर सी बात है, बाकी वही है टीम, वही है पैटर्न।
मॉड्यूल वही है, लोग वही हैं, व्यवहार आपको अपडेटेड दिखेगा, ये हमारा कमिटमेंट है। वही टीम मेरे द्वारा, पंडित अमरेश भट्ट द्वारा, गौरव निरंजन सर द्वारा, प्रमोद सर द्वारा, अनिल मिश्रा सर द्वारा, हमजा हसनी सर द्वारा, आर कुमार सर द्वारा, गौरव पांडे सर द्वारा, बी के शुक्ला सर द्वारा एंड आनंद मिश्रा सर द्वारा इकोनॉमी। तो इस तरह से वो अध्यापक आप जिनको पहले से जानते रहे हैं, जिनका डेमोस ऑलरेडी आप देखते रहे हैं, जिनके वीडियोस आप देखते रहे हैं, जिनका परीक्षा में व्यवहार देखते रहे, वो सारे विषय विशेषज्ञ अपने अपने विषयों के महारथी आपके सामने प्रेजेंटेड हैं। ये अगर हम बात करें इस जूनियर के कंटेंट की बात करें तो यह भी डेढ़ सौ नंबर में होने वाला पेपर है। परीक्षा में उस विषय को, जैसे अगर किसी एक पर्टिकुलर विषय की बात करिए तो उस विषय का लेबल अपडेट कर जाता है। जैसे कुछ कॉमन विषय जो होते हैं, लेबल ऑटोमेटिकली अपडेट कर जाता है। प्राइमरी से जूनियर की तरफ अगर हम मूव ऑन होते हैं, काफ़ी स्तर बड़ा होता है और उस स्तर में हम लोग यहाँ पर उस विविधता को देख करके अपने हिसाब से कंटेंट रेडी करके आपको प्रिपेयर कराते हैं। बाल मनोविज्ञान शिक्षण विद्या इसमें भी रहेगा। विषय में कितना चेंजेस है ये विषय विशेषज्ञ आपको बताएंगे स्पष्ट रूप से। हिंदी में कहाँ परिवर्तन करना है, कितने स्तर को प्राइमरी तक ले जाना है, कितने स्तर को आपको जो है जूनियर तक पहुंचाना है, ये आपको पंडित अमरेश भट्ट सर बताएंगे और अच्छे से समझाएंगे। जो ऑप्शनल लैंग्वेजेस हैं, जैसे संस्कृत है, इंग्लिश है, उर्दू है, इसके लिए आपको वहाँ के जो विशेषज्ञ हैं, अनिल मिश्रा सर हैं, हमजा हसनी सर हैं, वो लोग अपने अपने विषय की विशेषता को समझाएंगे। विज्ञान और गणित, विज्ञान आर कुमार सर द्वारा, गणित मेरे द्वारा, मैं जब पढ़ाऊंगा तो सारी चीज़ें स्पष्ट करूंगा। इसमें सोशल साइंस भी अप्लाइड हो जाता है, जिसमें गौरव पांडे सर है, आर कुमार सर हैं, बी के शुक्ला सर हैं, आनंद मिश्रा सर हैं, जो सोशल के सोशल वर्क के अध्यापक हैं, वो अपने अपने विषयों की गंभीरता को समझाएंगे। डेढ़ सौ नंबर का ये भी होने वाला पेपर है। संस्थान ने हमेशा अच्छा देने का प्रयास किया और हर व्यक्ति देने का प्रयास करता है। एज ए टीचर मैं हमेशा अच्छा पढ़ाने की कोशिश करूंगा, एक सिस्टम हमेशा अच्छा प्रेजेंट करने की कोशिश करता है। खामियां, अच्छाइयाँ, बुराइयां सबके अंदर होती हैं। प्रयास आपका उच्च होना चाहिए, प्रयास आपका अच्छा होना चाहिए, प्रयास में कोई चीटिंग नहीं होनी चाहिए। मैं यही आपको कमिट करता हूं कि प्रयास में कोई चीटिंग नहीं होगी। आप डे वन से हमारे ऊपर फेथ करिए, डे वन से बिलीव करिए और अंत तक आप अच्छा अनुभव करके हमसे निकलेंगे। ये हमारा, यही हमारा व्यवहार है और यही हमारा कमिटमेंट आपको है। कुछ और अपडेट्स यहाँ पर इस परीक्षा से लेकर के, इस कोर्स से लेकर के मैं आपको देना चाहूँगा, क्योंकि जाहिर सी बात है कि अगर हम किसी परीक्षा की प्रिपरेशन कराते हैं तो उस परीक्षा की प्रिपरेशन कोई भी संस्थान अगर कराएगा तो कुछ अपनी फीचर्स को ज़रूर ऐड करेगा। फीचर बेसिकली क्योंकि एक ऑनलाइन मोड, ऑनलाइन मोड पे आप प्रिपरेशन करते हैं तो हम पर आप फेथ कर रहे हैं, हमारे लिए गर्व की बात है। उस फेथ को हम निभा पाएँ, ये हमारा प्रयास होगा, ये हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी। हमारा प्रयास क्या क्या रहेगा, किसी एक लाइव कक्षा का नेचर क्या क्या होगा, ये आप समझने की ज़रूरत है। हम हमेशा कोशिश करेंगे कि आपको छः घंटे से प्लस ही लाइव कक्षाएं प्रतिदिन दें और हम गर्व के साथ कहते हैं और पूरे कमिटमेंट के साथ कहते हैं, हम हमेशा लाइव कक्षाएं देते हैं। 99% लाइव कक्षाएं देते हैं, एक परसेंट हो सकता है लेकिन 99% हम लाइव कक्षाएं देंगे और प्रतिदिन आपसे रूबरू होंगे, प्रतिदिन आपके सामने रहेंगे और अपने विषय को प्रॉपर आपके सामने प्रेजेंट करेंगे। लाइव कक्षाओं का मॉड्यूल आपको जरूर दिखेगा।
ये कुछ ऐसे फीचर्स होते हैं जो हमारा एक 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 प्रिपरेशन की रणनीति, एक परिसन की, एक प्रिपरेशन की नियति होती है। जैसे चैप्टर वाइज प्रैक्टिस कराना, प्रैक्टिस से पहले नोट्स देना, जो हैंड रिटन नेचर में हो, जो पीडीएफ के फॉर्म में हो, प्रैक्टिस सीट आपको प्रोवाइड करना, आपको क्वेरीज, आपकी जो क्वेरीज हो उसका समाधान करना, आपको practice wise chapter wise practice कराना, डाउट सेशन लेना, कुछ प्रिंटेड नोट्स देना जो कि की टाइप के हो, मतलब कुछ कॉन्सेप्चुअल हो, कुछ ऐसे हो जो कि वर्ड बाय वर्ड हम लोग पढ़ करके अपनी परीक्षा में अपना नेचर, यहाँ पर उसका नेचर समझ पाएँ। प्रैक्टिस सेट अंत का जो सेशन होता है जब हम परीक्षा के नज़दीक होते हैं, लगातार प्रैक्टिस सेट देना, मॉक सेशन देना, मैराथन कक्षाएँ देना, मैराथन कक्षाओं के साथ साथ टेस्ट सीरीज देना और अंत तक आपको जो है बनाए रखना अपने साथ, ये हमारा कमिटमेंट, ये हमारा प्रयास रहेगा जो आपको एंड तक दिखेगा। अंत में मैं कुछ बातें मैं ज़रूर साझा करूंगा कि ये हमारे संस्थान की कॉलिंग नंबर्स हैं, हमारे संस्थान की जो टेलीकॉलर्स हैं बेसिकली वो आपको जो है इन नंबर पे आपकी समस्याओं का समाधान करेंगी। आप इन नंबर का स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, इन नंबर को नोट कर सकते हैं, क्योंकि हम बिना बात किए संतुष्ट नहीं होते हैं, ये आप जानते हैं। आप अगर किसी एक सिस्टम से रूबरू होते हैं, सिस्टम के नेचर को समझना चाहते हैं, तो हमें बात करने की रिक्वायरमेंट होती है। तो आपको कभी भी कोई भ्रम लगे, कोई दुविधा लगे, आप इन नंबर को नोट करिए और इन पे सुबह के 10 बजे से शाम को 7 बजे तक, सुबह के 10 AM से शाम को 7 PM तक आप किसी भी समय फ़ोन कॉल करके अपनी समस्या का त्वरित निदान प्राप्त कर सकते हैं, अपनी समस्या को जड़ से समाप्त कर सकते हैं। अंत में जाते जाते एक अपडेट आपको दे के जाऊंगा इसके बारे में कि अभी से तैयारी प्रारंभ कर दीजिए। अंत में समय बड़ा कम मिलता है, उस समय हमारे मन में इतना भ्रम और इतनी उपापोह उपापोह की स्थिति रहती है कि हम कर नहीं पाते हैं। ज़्यादा विषय पढ़ने होते हैं, ज़्यादा परेशानियां होती है। अगर हम डे वन से ही, स्टार्टिंग से ही हम प्रिपरेशन को रणनीति बना लें और प्रतिदिन की पढ़ाई को हम लोग आज से ही प्रारंभ करते हैं, तभी जाकर के हम उस परीक्षा के नेचर को समझ पाते हैं और अंत में परीक्षा में सफलता अर्जित कर पाते हैं। फिर से मैं अपडेट करूंगा, नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम ग्रुप है, उसको ज्वाइन कर लें। हमारा गूगल फॉर्म है, एडमिशन लेने के लिए आप उस गूगल फॉर्म पे क्वेरी कर दें। संस्थान के जो कॉलर्स हैं, टेलीकॉलर्स हैं, जो रिप्रेजेंटेटिव्स हैं, वो आपसे संपर्क करेंगे, आपकी समस्याओं को समझेंगे और त्वरित निदान करेंगे। बैचेस में कक्षाएं 26 अगस्त से 26 अगस्त से प्रारंभ हो जाएंगी, अर्थात प्रतिदिन आप 26 अगस्त से हमारे साथ पढ़ना शुरू कर देंगे। लेकिन जैसा कि आपको मैंने स्टार्टिंग में बताया, आज रात को जैसे 9 बजे यह वीडियो मिला है, तो कल प्रतिदिन, कल से प्रतिदिन रात को 9 बजे आपको हर एक अध्यापक का अलग-अलग डेमो वीडियो, जिसमें अध्यापक परीक्षा के बारे में इसके स्वरूप को समझाने से लेकर हर एक परिस्थिति को, हर एक बात को, अपने विषय वस्तु को समझा करके आपको परीक्षा के नेचर तक ले जाएंगे। तो कल रात से 9 बजे आप प्रतिदिन लाइव जुड़िए।
कब तक? 26 तक। 26 से कक्षाएं सभी की सभी आपकी जो है बैच में रेगुलर प्रारंभ हो जाएंगी, ऐप पर रेगुलर प्रारंभ हो जाएगी। आशा करता हूं मेरे द्वारा दी गई जानकारी स्पष्ट और सटीक होगी। अगर सटीक होगी या किसी प्रकार का कोई भ्रम हो, कोई क्वेरी हो, तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर अपने कमेंट प्रेषित करें, हम उस पर अपना रिस्पॉन्स आपको प्रोवाइड करेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much.